इस वीडियो में बात करेंगे कि E shram card का पैसा आप किस तरह से चेक कर सकते हैं, क्योंकि सरकार की तरफ से एक आपको लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी दी गई है। Haryana में चार हज़ार रुपये डाले गए हैं सभी के E shram card अकाउंट में, और जो यूपी से हैं उनके में एक एक हज़ार रुपये भरण पोषण भत्ता दिया गया है। अब आप अपने E shram card का पैसा किस तरह से चेक कर सकते हैं घर बैठे अपने सिर्फ मोबाइल नंबर से, तो इसका स्टेप टू स्टेप बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको गूगल पर जाना है और यहाँ पर एक साइट सर्च करनी है आपको, जिसका नाम है U P S S B dot in. ये वाली साइट आपको सर्च करनी है दोस्तों। आप देख सकते हैं U P S S B dot in site है ये। जैसे ही सर्च करेंगे ना, यहाँ पर आपको एक वेबसाइट मिलेगी जो कि उत्तर प्रदेश की है, असंगठित कार्य, ठीक है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, नीचे देखेंगे तो आप मेंटेन इनएक्टिव स्कीम, और यहाँ पर इस तरह से ऑप्शन मिलते हैं। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा भरण पोषण का, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे साइट पर, इसके बाद आपको नीचे की ओर से स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा भरण पोषण भत्ता योजना का, आपको इस पर क्लिक करना दोस्तों। अगर आपको E shram card नहीं बना है तो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। E shram card अप्लाई करने का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। अब आपको भरण पोषण भत्ता योजना पर क्लिक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने एक ऑप्शन आएगा मोबाइल नंबर का, आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है जिससे भी आपने E shram card बनाया है। ध्यान रहे कि आपने E shram card में अपना बैंक अकाउंट जरूर जोड़ा होना चाहिए जो कि चालू है। इसके बाद आपका भरण पोषण अकाउंट है जो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना है और इसके बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपकी जो सारी डिटेल है नीचे की ओर शो कर जाती है कि आपके अकाउंट में अभी तक कितने पैसे आ चुके हैं E shram card के। अगर आप Haryana से तो Haryana के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले गूगल पर जाना है आपको। गूगल पर जाने के बाद आपको सर्च करना है e shram card. E shram card search करने के बाद आपको यहाँ पर आ जाना है, साइट पर आ जाना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे E shram card का रजिस्ट्रेशन भी ऑप्शन मिलता है और एक ऑप्शन मिलता है ऑलरेडी रजिस्टर्ड यानी कि अपडेट का। दोस्तों बहुत सारे अपडेट क्या है कि Haryana वालों ने अपने E shram card बनवाया तो है सीएससी से, पर वहाँ पर उनके अकाउंट को वेरीफाई नहीं किया गया है। अगर आप Haryana से हैं और आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है, इसके बाद भी पैसा नहीं आ रहा है, तो आपको E shram card की साइट पर जाकर अपना यूएन नंबर लगाकर यहाँ से आपको अपडेट कर लेना है, क्योंकि Haryana के लिए चार हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं, सभी के अकाउंट में ये चार हज़ार आ रहे हैं। आपको अपडेट कर लेना है, आपको अपना मोबाइल नंबर और बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर वेरीफाई कर लेना है। फैमिली आईडी में आपकी जितनी इनकम है एक लाख अस्सी हज़ार से कम होनी चाहिए, तभी आपके में चार हज़ार रुपये आ सकते हैं। अगर आपकी इनकम ज़्यादा है तो आपके में चार हज़ार रुपये नहीं आएंगे और आपका बैंक अकाउंट अपने Aadhar card से लिंक जरूर करा लीजिएगा, इसके बाद ही आपके अकाउंट में पैसे आ सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप अपने चार हज़ार और यूपी वाले एक हज़ार रुपये बैलेंस चेक कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान तरीका है। Thank you for watching this video.